तो आज मैं आपको बाजू का एक डिजाइन बुनाना सिखाऊंगी तो सबसे पहले यह मेरे पास बाजू का कपड़ा जिसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और यहां मैं 16 इंचेस पर निशान लगाके इसकी कटिंग कर रही हूँ और आगे से जो हमारे पास कपड़ा इसको मैं साइड्स ओपन कर लूँगी क्योंकि मेरी चारो साइड्स जो है कपड़े की वो बंद थी यह कपड़ा हमारा जो है 7.5 इंचेस का था जो आगे वाला था आपके जितनी बाजू की लेंथ है आप उतना ले सकते हैं यह बाजू की लेंट 21 से 23 इंचेस तक होती है और यहां अब मैं इस पे जो आगे का हिस्सा मैंने कट किया था उस पर छोटी छोटी प्लेट्स डाल लूँगी पूरे कपड़े पे आपने इसी तरह एक जितना फास्ला रखके प्लेट्स डाल लेनी है और यहां आपने हाफ डाल ली हैं हाफ मैं डालूँगी यह दो बाजू का कपड़ा है इचे वले बाजू के हिस्से की मैंने कटिंग कर ली थी और अब इसके आगे जिस कपड़े पे मैंने प्लेट्स डाल ली हैं वो मैं लूँगी और कपड़े के साथ नीचे का जो बॉर्डर है बचा हुआ वो ले लूँगी तो हम लोग क्या करेंगे कि यह हमारे बाजू का उपर का हिस्सा है इसके उपर मैं बॉर्डर रखूंगी और इसके उपर जो हमारा प्लेट्स वाला कपड़ा है उसको उल्टा करके रखूंगी और तीनों को अटाच कर दूँगी एक दूसरे के साथ बाजूओं पर मैं ऐसे कर लूँगी और जो नीचे का बॉर्डर है उसको यहां टाच करने के बाद दूसरी साइड से भी मैं उसके उपर सिलाई लगा लूँगी मैंने इन तीनों को अटाच करके दूसरी साइड मोर दिया है और अब जो यह वाला बॉर्डर है इसको मैं सलाई लगा लूँगी यह मेरे पास किसी और शर्ट का बचा हुआ बॉर्डर था आप चाहें तो कंट्रास्ट में कोई भी कपड़ा ले सकते हैं और इस तरह लगा सकते हैं बाजू के आगे बॉर्डर लगाना तो बहुत कॉमन है आप इस तरह करके लगाएं तो यह जादा अच्छा लगेगा इसको मैंने इस पर टैच कर लिया है दूसरे बाजू पे भी इसी तरह फोल्ड करके अटैच कर लूँगी और अब जो बाजू के आगे का हिस् नॉर्मल हम लोग डबल फोल्ड करके सिलाई लगाते हैं आगे की तरह हमारा प्लीटेड कपड़ा आया है आगे अब मैं टसल लेस लगा लूँगी आपके पास कोई भी लेस हो कंट्रास्ट में तो आप वो लगा सकते हैं लेस ना भी लगाएं तो उसके बगएर भी बाज अच्छा लगेगा और वास मेरे बाज़ी लेट होड़ी कम थी मैंने आगे अटसल लेस लगा लिए और यहां अब मैं पहले मने बाजू के उपर सिंगल से लगािए और इस लेस को नीचे रखके उपर से मैं एक और से लाई लगा लूंगी बाजू हमारा यहां रेडी हो गया और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है आप भी अपने किसी भी चेक वाले कपड़े पे या सिंपल प्लेन पे भी यह बहुत अच्छा लगेगा वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें थांक यू फर वाच्छी लगेगा